नमस्कार, मेरे चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ besan chila और pyaj ke pakode की recipe. बेसन के चीले के साथ मैंने बनाया है lahsun mirch ki chutney, उसकी recipe भी इसी video में है। तो टोटल 3 recipes हैं इस एक video में। तो ये लेना है बेसन, ये आधा किलो बेसन है। इसमें डाल देना है नमक स्वाद के अनुसार, अजवाइन एक चम्मच, एक चम्मच मिर्ची पाउडर और पानी डालकर इसका जिस तरह पकौड़े के लिए बैटर तैयार करते हैं वैसे ही तैयार कर लेना है। फिर इसमें डालना है आधा चम्मच सोडा, फिर इसमें डाल देना है हरा धनिया और इसे अच्छे से मिला लेना है। तो इसे इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लें। ये अभी हम pyaj ke pakode के लिए ये बैटर तैयार कर रहे हैं। इसी बैटर में हम besan ka chila भी बनाने वाले हैं। तो वो चीला कैसे बनाएँगे तो इसके लिए आप video को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो फिर लेना है 4 प्याज और प्याज को इस तरह से काटना है। प्याज को इस तरह से स्लाइस में कट करना है और इसके सारे स्लाइसेस को अलग-अलग नहीं करना है। इस तरह से ये जुड़ा रहे और सिर्फ इसके परतें इस तरह से निकाल लेनी है। इसी तरह से हम बनाएंगे ये pyaj ke pakode. तो ये देखिए, इस तरह से सभी प्याज के स्लाइसेस को इस तरह से अलग-अलग कर लें। ये ज्वाइंट रहेगा पर इसकी परतें सिर्फ अलग रहेंगी। और इस तरह आधे प्याज को भी इस तरह कट किया है मैंने। और ये जो बाकी के स्लाइस बचे हैं उसे रख देना है। तो आप pyaj ke pakode fry करने के लिए डालेंगे तो प्याज को इस तरह से पकड़ें हाथों से और फिर इसे बेसन में डुबाएं इस तरह और फिर उसे तेल में फ्राई करने के लिए डालना है। तो तेल पहले से ही गर्म करने के लिए रख देना है। जब आप बेस पकौड़े बनाने के लिए बैटर तैयार कर रहे हो तभी। तो ये तेल मैंने गर्म करने के लिए रख दिया था। अब इसमें पकौड़े फ्राई करने के लिए डाल दिए हैं। जब पकौड़े अच्छे से कुरकुरे हो जाए, अच्छे से फ्राई हो जाए तो इसे निकाल लेना है एक प्लेट में। पकौड़े को हमें मीडियम फ्लेम पर फ्राई करना है। फ्लेम मीडियम टू हाई करते रहना है और इसे चम्मच से चलाते रहना है। तो ये तैयार हो गए pyaj ke pakode. ये pyaj ke pakode बहुत ही क्रिस्पी बने हैं और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है। तो अब उसी बैटर में हम 1 कप पानी डाल देंगे और इसका बैटर पतला कर लेंगे चीले के लिए। तो इस तरह से उसी बैटर में हमने पकौड़े बनाए और फिर उसी बैटर से चीला बनाएंगे। तो ये बाकी के जो प्याज के स्लाइस बचे हैं वो इसमें डाल देना है। फिर एक तवा लेना है, तवे को गर्म करने के लिए रखें गैस पर, उसमें तेल डालें 1 चम्मच और फिर ये जो चीले का बैटर है वो इसमें डाल देना है। तो चीले का बैटर 2 चम्मच डाल दे इसमें और इसे इस तरह से फैला दे। besan ka chila बनाना बहुत ही आसान है, ये चिपकता नहीं है बिल्कुल भी, बहुत ही आसानी से पलट सकते हैं इसे और ये बहुत फटाफट बन जाता है। इसे बनाने में ज़्यादा समय भी नहीं लगता। तो इसे आप सुबह-सुबह breakfast में आसानी से बना सकते हैं, बहुत जल्दी तैयार हो जाता है, बहुत ही कम समय में इस चीले को बना सकते हैं। तो अब बनाएंगे lahsun mirch ki chutney. तो यहाँ पर 11 हरी मिर्च ली है और 15 लहसुन की कलियाँ। इसे तवे पर ही फ्राई करना है, अच्छे से पकाना है और इसमें डाल देना है जीरा और नमक और फिर इसे इस तरह कटोरी की सहायता से मैश कर लेंगे या फिर इसे ग्लास की सहायता से मैश कर लें। लहसुन और मिर्च को अच्छे से पका लेना है पहले, तभी ये मैश होंगे अच्छे से। तो ये देखिए lahsun mirch ki chutney तैयार है। इसमें थोड़ा सा नींबू का रस मिला दें, आधे नींबू का। तो ये हो गई lahsun mirch ki chutney तैयार। ये recipe आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए।